हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स, मैं आपके साथ सोनम और आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने LUCKNOW UNIVERSITY के बारे में एक वीडियो बनाई थी, पर उसमें सारी डिटेल्स नहीं आई थी, तो मैंने बोला था और कि जो भी सारी डिटेल्स आएंगी तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगी। और उसमें फ्रेंड्स जो भी प्रीवियस ईयर का, प्रीवियस सेशन का मिला था मुझे डिटेल्स, उसको मैंने शेयर की थी। तो ये भी सारी डिटेल्स जो न्यू आई हैं इसमें, ये भी सेम उसी तरह है। उसमें भी जो मैंने फॉर्म फिल करने की प्रोसेस या फिर एप्लीकेशन फ़ीस या फिर ये एग्ज़ाम पैटर्न कैसा रहेगा, तो सारी वही है। पर कल ही मुझे वीडियो अपलोड करना था, पर इसके लिए सॉरी, क्योंकि कल वो UGC NET का आंसर की आया था तो उसमें थोड़ा बिजी हो गए थे और फिर शाम को थोड़ी प्रॉब्लम हो गई, इसलिए वीडियो अपलोड नहीं हो पाया। तो चलिए आज इसके सारे डिटेल्स को शेयर करते हैं। और सबसे पहले फ्रेंड्स, आप सबको पता है कि जैसा कि मैं टीचिंग और नॉन टीचिंग से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन आते हैं उसको इस क्लास में लाते रहते हैं। तो आप भी यदि नए हैं तो मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे क्लास को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। तो चलिए इसको हम ओपन करके देखते हैं इसमें और क्या सारी डिटेल्स आई हैं। इसमें फ्रेंड्स जो ये था learn for admission in PhD session 2023-24, इसको तो मैंने बताया था। और डिपार्टमेंट वाइज जो, जो भी सीट डिटेल्स आई थी तो इसको मैंने दिखाया था। पर इसमें जो और भी डिटेल्स बची थी ऑनलाइन एप्लीकेशन फार्म वाली, तो चलिए इसको ओपन कर के देखते हैं। तो देखिए जो बताया था मैंने फ्रेंड्स, वैसे सारी हैं रिक्वायरमेंट्स फॉर फार्म सबमिशन वाली। तो इसमें जो भी प्रोसेस हैं या फिर जो भी क्वालिफिकेशन है सारी वही हैं, जैसे कि LUCKNOW UNIVERSITY registration number learn जिसको बोलते हैं शॉर्टकट में, जनरेट थ्रू एल यू वेबसाइट पर अवेलेबल है। और इसकी जो वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए, आधार नंबर होना चाहिए, इसके लिए एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए आपके पास। और इसके साथ फ्रेंड्स और भी जो हैं सारी डिटेल्स, जैसे कि अल्टरनेट मोबाइल नंबर होना चाहिए, यानी कि अपना मोबाइल नंबर तो फिल ही कीजिए आपके पेरेंट्स का या और कुछ हो तो कोई भी मोबाइल नंबर घर का जिस पर आपको सारी डिटेल्स मिलती रहें, तो उसको भी आप फिल कर दीजिए। और यहाँ ऊपर जो दिया गया है कि mobile number should be with the applicants at the time of form filling, तो फॉर्म फिल करते समय मोबाइल नंबर तो होना चाहिए एप्लीकेंट्स के पास। Login, login credentials, registration number and password will the send of the registered mobile number and email ID. तो इसीलिए ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि जब फॉर्म फिल करेंगे तो आपके पास जो भी ओटीपी जाएगा या फिर जो भी ज़रूरत होगी तो आपके पास तुरंत ही जाएगा, तो इसलिए ज़रूरी होता है। और उसके साथ जब फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी होना ज़रूरी है।
स्कैंड फ़ोटो ये तो वही है जो मैंने पिछले में बताया था कि जेपीजी फॉर्मेट में फिफ्टी के बी की स्कैंड फ़ोटो होना चाहिए, स्कैंड सिग्नेचर होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में फिफ्टी के बी की। और इसमें जो दिया है कि फ़ोटो आईडी प्रूफ होना चाहिए आपका, इसमें से कोई भी आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट है, तो इनमें से जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसको आप फॉर्म फिल करते समय डाल सकते हैं। अप्लीकेशन फ़ीस जो है तो ये टू थाउजेंड जनरल ओबीसी के लिए है, एस सी एस टी के लिए वन थाउजेंड है। और डिफरेंटली एबल्ड जो पी एच एनी कैटेगरी के हैं तो उनकी भी वन थाउजेंड है। तो वही पुरानी भी थी प्रीवियस ईयर वाली भी। और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। कैसा सर्टिफिकेट? जो कि एक जनवरी दो हज़ार तेईस के बाद वाली हो, उससे पहले वाले नहीं मान होंगे। और इसमें जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो भी फ्रेंड्स पंद्रह जुलाई दो हज़ार बीस के बाद ही जो होगी वही वैलिड माना जाएगा, उससे पहले वाली वैलिड नहीं माना जाएगा। देखिए यहाँ दिया है कि not be considered. और यहाँ जो इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए तो वो भी फ्रेंड्स एक जनवरी 2023 के बाद वाली ही वैलिड मानी जाएगी, उससे पहले वाली नहीं मानी जाएगी। और फॉर्म फिलिंग की यहाँ प्रोसेस भी दिया है, तो यहाँ जो सारी प्रोसेस है वही पिछले में भी था। जैसे हैं कि जनरेशन आप LUCKNOW UNIVERSITY रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आपके पास सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर होना अनिवार्य है, तभी आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर पाएंगे। और इसके लिए सबसे पहले जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वहाँ आपको हंड्रेड रुपीज़ भी पेमेंट करना पड़ेगा। और इसके साथ दिया है to generate learn the applicants will have to fill the learn form available at the admission page of LUCKNOW UNIVERSITY website पर। और once the form is filled the applicants will receive an O T P on the registered mobile. तो आपके मोबाइल पर ओ टी पी आएगा रजिस-, रजिस्ट्रेशन करने के बाद। और जो दिया है कि आफ्टर इंटर दी ओ टी पी जब आप फिल करेंगे तो applicants will have to submit fees, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ सबमिट करना होगा फीस। और उसके साथ दिया है कि after confirmation of the payment applicant will receive the learn on his registration mobile number and email. तो जब आप कंफर्म कर देंगे पेमेंट को तो आपको लर्न मिल जाएगा, जिससे कि आपको मिलेगी हेल्प आप ये एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने में। तो वहाँ पर आपको अपनी मोबाइल नंबर पर और ईमेल पर मिलेगा। और take a print out of the generated learn, तो इसका एक प्रिंट आउट लेना भी ज़रूरी है। और application applying for PhD can use the same learn for filling the separate admission. तो कोई भी और भी सब्जेक्ट से जैसे डालना चाहते हैं तो उसमें भी सारी प्रोसेस यही होगी PhD के लिए जो भी अप्लाई करेंगे किसी भी सब्जेक्ट से। और स्टेप टू दिया है फॉर्म फिलिंग, तो फॉर्म फिलिंग में दिया है कि applicant will have to fill the applicants, यही दिया है कि इस वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। और यहाँ ही she will have to fill the learn, तो ये तो ज़रूरी है फिल करना लर्न। और the detail fill the filled in the learn form will reflect automatically in the application form, तो ये तो होगा ही। और इसके साथ ही दिया है स्टेप थ्री में कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो फ्रेंड्स उसमें जितने भी क्वालिफिकेशन होंगे उसमें जितने भी मार्क्स मिले होंगे आल मार्क्स शीट की, तो उसकी सारी मार्क्स आपको फिल करना पड़ेगा। और उसके बाद अपलोड फ़ोटो एंड सिग्नेचर, और उसके साथ स्टेप फाइव में दिया है प्रीव्यू। प्रीव्यू में क्या दिया है कि applicants can preview all the entries made at this point if there is some error. तो यदि आपके पास कोई भी एरर आती है फॉर्म को फिल करने में तो फ्रेंड्स उसको फिर से स्टार्टिंग से एडिट करके कर सकते हैं। पर फ्रेंड्स एक प्रॉब्लम ये है कि यदि आपने एक बार एप्लीकेशन फ़ीस को सबमिट कर दिया कहाँ पर, रजिस्ट्रेशन पेज पर, तो फिर आप एडिट नहीं कर पाएंगे। यानी कि जब भी आप फॉर्म फिल कर रहे हो तो सोच समझ कर कीजिए कि फिर दोबारा ऐसा प्रॉब्लम ना आए। और एप्लीकेशन फ़ीस जो है तो एप्लीकेशन फ़ीस आपको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग द्वारा करना पड़ेगा। और वही जो फीस बताया कि टू थाउजेंड वन थाउजेंड रहेगा। और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म की प्रिंट आउट लेना भी ज़रूरी है, उसको अपने पास रखना है, उसको कहीं शेयर करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हो सकता है जब आप आगे PhD में एडमिशन लेने जाएं तो वहाँ ज़रूरत पड़े, इसीलिए आप इसको अपने पास रखे रहना। और डाटा एडिटिंग की जो दिया है कि registration can be editing by the candidate by logging into the admission portal using the credentials send to the their registered mobile number and email ID. और यहाँ दिया है कि इम्पोर्टेंट नोट, तो इसको तो देख लेना, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसमें इतना प्रोसेस था। फिर फ्रेंड्स यहाँ जो नीचे दिया है कि I agree, तो यहाँ पर I agree को टिक करके फिर यहाँ से आप रजिस्टर ऑन एडमिशन पोर्टल पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ से आपको सारी प्रोसेस मिल जाएंगी। फिर जैसे प्रोसेस दिया है फॉर्म फिल करने की, तो फ्रेंड्स आप वैसे कीजिएगा। जैसे कि यहाँ दिया है personal details, educational qualification, upload photo and signature, all program जैसा दिया है तो आप वैसा ही सब कुछ करना, फिर आपको रिसिप्ट मिल जाएगा, कंफर्मेशन पेज या ईमेल आईडी मिल जाएगी। तो यहाँ से सारी प्रोसेस होगी। तो फ्रेंड्स ये थे इतनी इन्फॉर्मेशन। और सिलेबस के बारे में ऐसा कुछ नहीं आया है, पर फ्रेंड्स यहाँ गूगल पर यदि मुझे या फिर इसके वेब ऑफिशियल वेबसाइट पर सारी डिटेल्स मिलती हैं सिलेबस के बारे में तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूँगी या फिर आ, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूँगी और जिसका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो आप वहां से फ्रेंड्स ज्वाइन करके हमारे टेलीग्राम चैनल को वहां से आप डाउनलोड कर लेना। तो यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और ज़रूर कीजिए। Thank you.